दोस्तो कोई भी बड़ी सफलता या काम्याबी रात और रात तो नहीं मिल जाती है उसके लिए दिन रात करी मैनत और संकर्ष करना पड़ता है तब जाकर काम्याबी की बुलंदिया हासिल होती है दोस्तो हर बड़ी काम्याबी के पीछे बहुती बड़ा संकर्ष उपर हुआ होता है लेकिन यहाँ दिन रात संगस करने की ताकत आखे मिलती कहां से हैं उनको तो यहाँ ताकत मिलती है हमारे मोटिवेशन से यानि कि हमारे ही नहीं हर मोटिवेशन प्रेहनादा एक स्टोरी से उनको यह ताकत मिलती है और साथ में उनका ज़स्बा भी होना बहुत ही ज़ चुरू गिया और 500 करण तक का जो सफर है वो आज में आप लोगों से बताने वाला हूँ काम्याभी की एक ऐसी आग एक ऐसी मिसाल चो सीने में काम्याभी की बहुत ही बड़ी आग लगा देगी तो आई अगा इस ज्यादा समय नाले अत्य हुए वीडियो में आगे बढ़ते आज में आपको एक ऐसी लड़की की कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो ना सिर्फ एक दलिच समाज से बिलोग करती है बलकि पुरा जीवन संगर्स से बरा होने के बावजुत हिमत और होसले के साथ जीती रही और आज 500 करण की कमपनी की मालकीन है तो चलिए जानते हैं इनके जीवन के संगर्स और काम्याबी के पीछे की कहानी ताकि मेरे दोस्त आप भी इस कहानी के जड़िये प्रेणा को हासिल कर सके और अपने जीवन के लक्सों को मुकाम को उस मुकाम को जो आपने साहत सपनों में देखा है उसे हासिल कर सके तो बिना वक्त ना लिए गाइस च प्वादा हुए लोगों को सालों तक अन्याय वो मुश्किलों का सामना करना पड़ा। कल्पना सरोज की कहानी उस दलीत पिछडे समाज के लड़की की कहानी है। जी जन्म से ही समाज की अपेक्सा सहनी पड़ी। बारा साल की उम्र में ही विवा कर दिया गया था। दो रुपे रोज की नौकरी भी करनी पड़ी उन्होंने एक समय खुद को खत्म करने के लिए जहर पी लिया लेकिन आज वह कल्पना सरोज 500 करण के बिजनेस की मालकिन है जिन्दगी में यदि काम्याब होना चाहते होना तो एक बात सदेव याद रखना हर काम्याबी एक त् उतनी ही बहतर होगी तो चलिए हम कल्पना सरोज के जन्म से ही सुरू करते हैं सन 1961 में महारेष्ट के अकोल जिल्ले के छोटे से गावर ओपड़ खेडा के गरीब दलित परिवार में कल्पना का जन्म हुआ कल्पना के पिता एक बुलिस होलदार थे उनका वेतन मात्रह 300 दादा दादी तता चाचा जी के पूरे परिवार का खर्चा चलता था इस प्रकार परिवार का बड़ा होने के नाते पिता जी के वेतन का घर खर्च ठीक तरीके से नहीं चल पा रहा था पुलिस होलदार होने के नाते उनका पुरा परिवार पुलिस क्वाटर में रहता थ थी पर पड़ाय में तो बहुत ही होसियार थी पर दलीत होने के कारण यहां भी उने सिख सको और सहब पार्टियों के अपिक्सा जेलनी पड़ी थी और कल्पना जी ने अपने बच्पन के बारे में बताते हुए कहा था हमारे गाव में बिजली नहीं थी कोई सुक्सुई दा नहीं थी बच्पन में स्कूल से लोटते वक्त में अक्सर गोबर उठाना खेत में काम करना और लकडिया चूसने का काम करती थी अब आगे बढ़ते हैं कल्पना जी के विवा की तरफ कल्पना जी जिस सुसाइटी से है वहां के लड़कियों को चहर की पूडिया की संगना दी जाती है इसलिए लड़कियों की साधी जल्दी करने को अपना बोजगम करने का चलन था वहां पर जब कल्पना जी बारा साल की हुई और साथवी कक्सा में पढ़ रही थी तभी समाज के दबाव में आकर उनके पिता ने उनकी पढ़ाई चुडवा दी और उस उम्र मे कल्पना जी से भी दस साल बड़ा एक लड़का है उससे साधी करवा दी साधी के बाद वो मुंबई चली गई जहां यातनाय पहले से ही उनका इंतजार कर रही थी इस प्रकार उन्हें ससुराल वालों का जुल्म सहना पड़ा कल्पना जी ने अपने एक इंटर्यू में बत भी कपडे साफना होने पर मार पड़ती थी इस सब कुछ सहते सहते कल्पना जी की स्तेति इतनी बुरी हो चुकी थी कि जब सह महेने बाद उनके पिता उनके पिता जी कल्पना को तुरंती अपने साथ गाव वापस लेने का फैसला कर लिया अब आगे बढ़ते है कल्पना जी ने आत्महत्या का प्रयास क्यों किया जब साधी सुधा लड़की माई के आ जाती है तो समाज उसे अलगी नजर से देखता है आसपडोस के लोग ताने कस्ते तरह तरह की बाते बनाते हैं पीता जी ने दुबरा पढ़ाय करने के पढ़ाय में बीटाने के भी कोशिस की प इतना सब होने और सहने के बाद वो अंदर से पूरी तरीके से तूट चुकी थी उन्हें कुछ समझने या रहा था उन सब घटनाओं को अपनी मान शिक्ता पर इतना बुरा प्रपाव पढ़ा कि उन्होंने अब मरने का फैसला कर लिया वो अपने मन में यह सोती हुई कि हर समाज में जीना मुश्किल है और मरना आसान है वो मनी मन मनी मन में जहर पिने का फैसला कर चुकी थी अब तो उन्होंने कहीं से खटमत मानने वाली जहर की दिन बोतले खरी दी और चुपके से उसे लेकर अपनी बुआ के यहां चली गई बुआ जब चाय बना रही थी तब करी कल्पना ने तीनों बोतले एक साथ पीली बुआ चाय लेकर कमरे में कुछी तो उन्होंने उन्हों से हाथ से कब छुटकर जमीन पर गीर गया देखा कल्पना के मूँ से जाग निकल रही थी अपर रात अपरी में डॉक्टर की मदद ले गई बचना मुश्किल था और जब तुम्हें यहां लाया जा रहा था तो मैं समझ गया था तुम्हें जहर पिया है और अब तुम खत्रे से बिलकुली बाहर हो चुकी हो तुम्हारे पीता ने मुझे बताया था कि तुमने सूसाइट करने की कोशिस की थी मैं समझ सकता हूँ तुमने ऐसा क्यों किया बेटा भगवान तुमसे जरूर कोई बड़ा काम करवाना चाहता है तुम जरूर जीवन में कुछ बनने वाली हो इसलिए भगवान तुमारे जीवन में इतनी मुझेले खड़ी कर रहा है वो तुमारी परिक्सा ले रहा है बेटा बस यही से कलपना जी का जीवन बदल गया उन्हें लगा कि जिन्दगी ने उन्हें एक और मौका दे दिया है कलपना जी अपना ये एक विचार बताते हुए कहती है जब मैं बज गई थी तो सोचा कि जब कुछ करके मरा जा सकता है तो उससे अच्छा है कि कुछ करके जिया जाए और उन्होंने अपने अंदर एक नई उर्जा मैसुस हुई अब तो जीवन में कुछ करना चाहती थी इस घटना के बाद उन्होंने कही जगर नौकरी पाने की कोशिस की पर उनकी छोटी सी उम्र और शिक्सा की वज़े से कोई भी काम ना मिल सका इसलिए उन्होंने मुंबई जाने का फैसला कर लिया अब आगे बढ़ते हैं कल्पना जी ने बुलंद होसले के साथ बढ़ाए मुंबई की और काम्याबी के कदम सोला साल की उम्र में कल्पना जी अपने चाचा के पास मुंबई आ गई वो सिलाय का काम जानती थी इसलिए चाचा जी ने उन्हें एक कपड़े की मिल में काम दिला दिया उस दिनों को याद करके कल्पना जी बताती है मैं मशीन चलाना अच्छे से जानती थी पर ना जाने क्यूँ मुझसे मशीन चला ही नहीं जा रही थी इसलिए मुझे धागे काटने का काम दे दिया गया जिसके लिए मुझे रोज के दो रुपे मिलते थे कल्पना जी ने कुछ दिनों तक धागे काटने का काम किया पर जल्दी उन्होंने अपना आत्मविश्वा स्वापस पा लिया और मस्चीन भी चलाने लगी जिसके लिए उन्हें मैने के सवा दो रुपे मिलने लगे थे इसी बीच कुछ काराणों की वज़े से पिता जी की नौकरी छूट गई और पुरा परिवार आकर मुंबई रहने लगा गरीबी के चलते कलपना जी की बहन की मौत हो गई दीरे दीरे सब कुछ ठीक हो रहा था कि तब ही एक ऐसी गटना गटी जिससे कलपना जी को जगजोर कर दिया था उनकी बहन बहुत ही बीमार रहने लगी और इलाज के पैसे ना होने के काराण एक दिन उनकी मौत हो गई तब ही कलपना जी को एहसास हुआ कि दुनिया में सबसे बड़ी कोई बीमारी है तो वह है गड़ी और उन्होंने निश्चे कल लिया कि वो अब उस बीमारी को अपने जीवन से हमेशा कलिये खत्म कर देगी अब तो कलपना जी ने अपनी जिन्देगी से गरीब को मिटाने का प्राण ले लिया उन्होंने अपने छोटे से घर में ही कुछ सिलाई के मसीन लगवा लिये और 16-16 गंटे काम करने लगी उनके कड़ी मैनत करते भी आदत आज भी बरकरार है सिलाई के काम से कुछ पैसे आ जाते थे पर एक आप ही नहीं थे इसलिए उन्होंने बिजनेस करने का सोचा पर बिजनेस के लिए तो पैसे चाहिए थे इसके लिए वे सरकार से लोल लेने का प्रयास करने लगी उनके इलाके में एक आदमी रहता था चो लोन दिनाले का काम करता था कल्पना जी रोज सुब़ छे बजे उसके घर के सामने जाकर बैठ जाती थी कई दिन बीच गए पर वो उनकी तरफ के कोई ध्यान नहीं देता था पर एक मेने के बाद भी कल्पना जी ने उसके घर के चकल लगाने नहीं छोड़े मजबूरन उस आदमी को उससे बात करने पड़ी उस आदमी से पता चला कि अगर पचास हजार का लउन चाहिए तो उसमें से दस हजार इधर उधर खिलाने पड़ेगे कल्पना जी इस चीज के लिए तैयार नहीं थी और इस तरह की समश्याओं से निपटने के लिए उन्होंने कुछ लोगे के साथ मिलकर एक संगटन बनाया जो लोगों को सरकार योजनाओं के बारे में बताया और लोन दिलाने में मदद करता था तीरे दिये संगटन कापी पोलपूल हो गया और समाज के लिए नीश्वार्थ पाउ से काम करने में कल्पना जी की पहचान भी बहुत बड़ी हो गई थी उन्होंने खुद भी महाराष्टर सरकार द्वारा चलाई जा रही महात्मा जोतिबा फुले योजना के अंतरगद 50,000 रुपे का कर्ज लिया और 22 साल के उम्र में फनीचर का बिजनस सुरू किया जिसमें उन्होंने कापी सपलता मिली और फिर कल्पना जी ने एक ब्यूटी पालर भी खोला इसके बाद कल्पना जी ने स्टेल फनीचर के वेपरी के साथ दोबरा विवा किया लेकिन वे 1990 में ही एक पुत्री और एक पुत्र का पार उन पर छोड़कर वे इस दुनिया से चले गए यानि कि उनका देहान्त हो गया इस सब कुछ हो जाने के बाद एक दिन एक आदमी कल्पना जी के पास आया और उनसे अपना प्लोट टाई लाग का बेचने के लिए कहा कल्पना जी ने कहा मेरे पास अभी ताई लाग तो नहीं है उसने कहा आप एक लाग मुझे अभी दे दीजीए भागी का आप बाद में दे दीजीए का कलपना जी ने अपनी चमा पुझी और उधार मांग कर एक लाग उसे दे दिये लेकिन बाद में उन्हें पता चला कि चमीन विवादास पक है और उस पर कुछ बनाया जा सकता है उन्होंने एक देसबला पांच यानकि दो साल दो भाग करने पर उस चमीन से जुड़े सभी मामले सुलजा लिये और डाई लाग की किमत वालों का अफ्लोट का रात और रात पचास लाग का बना दिया गया एक वरत का इतनी महेंगी जमीन का मालिक बनना उस इलाके के गुंड को बचा नहीं उन्होंने कलपना जी की हत्या की साजिस बना डाली पर यह उनके अच्छे कर्मो का ही फल था कि उनकी हत्या के बारे में पहले से ही इस साजिस के बारे में पुलीस को बता दिया गया और पुलीस की मदद से उस गंडों गंडों को फकडवा दिया गया इसके बाद कलपना जी अपने पास एक आईसेस रिवालवर्ड रखने लगी इसका कहना था कि मै मैं बाबा साहिब के इस वचन के यकिन रखती हूँ सो दिन भेड की तरह जीने से अच्छा है एक दिन सेर की तरह जिया जाए आत्महतिया के प्रयास के दोरान वो मौत को इतनी करीबी से देख चुकी थी कि उन्हें अंदर से मनने का डर बिलकुल ही खत्म हो चुका था उन्ह सब्सक्राइब के अखत्म होने के बाद या तुम लोग मुझे मार सकते हो एह मामला सानत होने के बाद उन्होंने जमीन पर काउंटेशन करने की सोच से उनके लिए उनके पास पैसे नहीं थे इसलिए उन्होंने एक सिंधी बेजबेज में पार्टनर्शिप खोल दी उन्होंने कहा जमीन मेरी है और बनाना आपको है इसके मुकाबले 65 तका अपना और 35 तका बाद में मान ली प्रकार के कारण कलपना जी ने 4.5 करोर रुपे कमाए थे उन्होंने सिर्फ इतना ही नहीं उन्होंने दिरे दिरे करके 2 रुपे से शुरू किया हुआ सफर 500 करोर पानसो करोर का बना दिया जीए यहाँ गाईस इस स्टोरी आपको कैसे लगी मुझे कॉमेट्स में चरूर बताएगा माप कीजियागा गाईज इस टोरी सिर्फ इतनी ही नहीं थी इस टोरी और भी लंबी थी लेकिन गाईज मुझे उम्मीद होगी कि आप लोगों को सिर्फ इस 14 मिनिट में ही पूरी स्टोरी पता चल गई होगी और इसकी प्रेयना क्या है ये भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा अगर ये वीडियो आप लोगों को दिल से पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, सेर और चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल करना चलिए गईज मिलते हैं अगले एक और ऐसे प्रेयना दाइक कहानी में तो तबी के लिए जैहिन वंदे मात्रम